Hey everyone, warm welcome to another video, warm welcome to another analysis. और चलते हैं विदाउट वेस्टिंग टाइम एक स्टॉक के एनालिसिस पर। और आज की वीडियोस में बड़ा मजा आने वाला है। देखेंगे कि वॉल्यूम का क्या रोल है, कि वॉल्यूम किस तरीके से स्टॉक को इन्फ्लुएंस करता है। काफी लोग सिर्फ प्राइस एक्शन यूज करते हैं, टोटली फाइन। काफी लोग सिर्फ प्राइस एक्शन के साथ आरएसआई लगा लिया, मूविंग एवरेज लगा लिया, टोटली फाइन। बट जो एक वॉल्यूम होता है वो सबसे बड़ा एक मेजर रोल होता है। और देखते हैं वॉल्यूम किस तरीके से काम करता है स्टॉक के लिए। मैं यहाँ पर काफी सारे अपने यूट्यूब चैनल पर वीडियोस डालता रहता हूँ। जैसे मैंने दो दिन पहले यहाँ पर एम टी ए आर का भी डाला था और काफी अच्छा रिटर्न्स आया दो तीन दिन में। फिर उसके बाद मैंने यहाँ पर क्या कहते हैं कैनरा बैंक के एनालिसिस भी डाले थे। कैनरा बैंक में भी काफी अच्छा मूव आया, ten percent returns. D C W, D C W में तो मैसिव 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 breakout आया, ठीक है, और काफी अच्छे रिजल्ट्स भी आए और तीनों target आए हमारे यहाँ पर। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो subscribe the channel, press the bell icon, get all the notifications instantly. चलो आज आपको लेके चलते हैं एक स्टॉक की तरफ, A B B power products. A B B power products की वॉल्यूम क्या है, रोल क्या है, स्टॉक एनालिसिस क्या है और लेवल्स क्या है। अगर बिफोर that अगर आप सीखने के लिए video देख रहे हो तो video पूरा देखना, अगर आप सिर्फ लेवल्स के लिए video देख रहे हो तो अभी video बंद कीजिए और मूव आउट कीजिए। मैं video अपलोड करता हूं सिखाने के लिए, ये नहीं कि स्टॉक टिप्स दिया, रिकमेंडेशंस दिया, हाँ हो गया चलो ये बाय कर लेना ये सेल। अगर वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो ही कंटिन्यू कीजिएगा। चलो volumes का क्या रोल है, सबसे पहले तो ये समझते हैं वॉल्यूम क्या काम करता है। देखो जैसे कि बॉडी में ब्लड होता है, वाटर होता है, उसी तरीके से स्टॉक के लिए वॉल्यूम क्या है वो एक इसका मेन गोल है। कैसे वो चीज समझते हैं। देखो यहां पर सिर्फ बड़े-बड़े volumes को फोकस करते हैं और उस टाइम पे प्राइस एक्शन क्या बना वो फोकस करेंगे। देखो यहां पर क्या हुआ, वॉल्यूम सबसे बड़ा मुझे यहां पर दिखाई दे रहा है, तो ध्यान से देखो ये बन गया इसका प्राइस बेस और आगे भी वही कंटिन्यू हुआ, वॉल्यूम यहां पर आया और यही प्राइस बेस बन गया। सेम वॉल्यूम यहां पर आया और breakout हुआ, अब आगे के लिए ये एक बेस बन गया। परफेक्ट। अब नेक्स्ट टाइम पर जब ये बेस बना breakout के बाद ये यहां पर एक बेस बन गया, ठीक। नेक्स्ट टाइम पर आते हैं, यहां पर breakout आया वापस, यहां पर स्ट्रॉन्ग volumes है, अब ये बेस बन गया। यहां पर स्ट्रॉन्ग volumes है, अब ये बेस बन गया। ये वॉल्यूम इस तरीके से काम करता है कि आगे के लिए पता लग जाएगा कि यहां पर बाइंग हुई या सेलिंग हुई। ऑब्वियस सी बात है, अगर प्राइस एक्शन दिखा रहा है, ग्रीन कैंडल है, स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल है, ऑब्वियस सी बात है बाइंग हुई। रेड कैंडल है, सेलिंग हुई, यानी कि किसी ने यहां पर डंप कर दिया, प्रमोटर ने ऑफलोड कर दिया, किसी म्यूचुअल फंड्स ने एटसेट्रा। अब इन सबको ज्वाइन करके क्या दिखाई देगा? इन सबको ज्वाइन करके दिखाई देगी एक बढ़िया सी ट्रेंड लाइन। यहां पर दिखाई देगा कि ओवरऑल मोमेंटम क्या है। यहां पर किसी ने बाय करा, यहां पर किसी ने बाय करा, यहां पर किसी ने करा। हो सकता है एक ही बंदा पिरामिडिंग कर रहा हो, एक्सचेंज ऑफ हैंड्स हो रहे हो, या फिर F I I, D I I जो भी है। ओवरऑल ट्रेंड क्या है? ओवरऑल ट्रेंड इंटैक्ट है, मूवमेंट अभी तक स्ट्रांग है। सिंपल, ये था volumes का रोल। अब क्वेश्चन आता है रोल क्यों? ये देखो यहां पर दिख रहा है लास्ट दो महीने से कुछ खिचड़ी पक रही थी और वो जो ये खिचड़ी volumes के रोल में तो दिख रही थी, बट प्राइस एक्शन में यहां पर कंसोलिडेट कर रहा था, प्राइस एक्शन में कंसोलिडेट कर रहा था। अब आज के एनालिसिस देखते हैं, अब आगे क्या है हमारे पास स्टॉक के लिए। चलो दो महीने तक ये स्टॉक, और यही नहीं काफी सारे प्राइस, आप टाटा पावर देखोगे, टाटा पावर 140 के लेवल्स पे रेजिस्ट कर रहा था, अच्छा खासा breakout दिया, एचबीएल पावर हो गया, ठीक है। अब यहां पर भी यही चीज हुई, ये स्टॉक काफी टाइम तक ट्राई कर रहा था कि मैं 2500 का लेवल्स क्रॉस करूं और ऊपर जाऊं, बट जा नहीं पा रहा था। Almost starting of the September to till now one one two point five months तक कंसोलिडेट करता रहा, 45 डेज तक, और अब breakout दिया। प्लस breakout क्या दिया वॉल्यूम से, और जो बात अभी हमने सीखी कि volumes की वजह से वो सपोर्ट बन जाता है, तो ये इंट्राडे के लिए हो गया क्योंकि एक सिंगल कैंडल पकड़ी है। नेक्स्ट वॉल्यूम का बार यहां पर है, तो ये एक वॉल्यूम का बार हो गया यहां पर 2200 का लेवल। और अगर स्ट्रॉन्ग सपोर्ट देखना है तो यहां पर दिख रहा है एक strong support with the volumes 2000 का लेवल। सिंपल, कुछ भी नहीं करा इसमें। मैं मतलब पता है 10 मसाला मिर्च लगाकर आपको बताता कि यहाँ पर आरएसआई देखो, यहाँ पर प्राइस एक्शन देखो, मूविंग एवरेज देखो, आप कहते हो वाओ क्या बढ़िया चीज है। नहीं, क्यों कॉम्प्लिकेट करना यार, सिंपल प्राइस एक्शन और वॉल्यूम को रखो ना अपने पास, क्यों मसाला डालना इसमें, क्यों सरदर्द करना, फिर चार्ट में प्राइस ही नजर नहीं आता, इंडिकेटर ही दिखाई दे रहे होते हैं। वापस आते हैं अब, अब यहां पर इसके बाद देखा जाए तो वीकली स्टॉक का भी चार्ट देख लेते हैं कि वीकली breakout क्या है। वाओ, हैव अ लुक कि वीकली मोमेंटम कितना बढ़िया Flag Breakout आया है। यहां पर stock 1 2 3 4 5 5 स्टॉक के साथ, जिसको मैंने लास्ट टाइम भी समझाया था, दारवास बॉक्स बोलते हैं, यहां पर भी ये कंसोलिडेट हुआ, breakout दिया। 5 कैंडल्स के बाद, 5 वीक्स के बाद यहां पर breakout आया है। प्लस सबसे बड़ी बात सस्टेन कर रहा है, जो मैं हमेशा हर video में डालता हूं। जैसे मैंने जीआईसी हाउसिंग फाइनेंस में बोला था कि 210 के ऊपर जाए बाय करो, 200 भी क्रॉस नहीं हुआ, लोगों ने पहले ही भगदड़ में बाय कर लिया कि निकल ना जाए, वापस से स्टॉक 150 पर आ गया। क्यों भागा दौड़ी करनी? अगर एक रेजिस्टेंस का लेवल है, स्टॉक ब्रेक नहीं कर पा रहा, दैट मींस 210 पर कोई बाय करने में इंटरेस्टेड नहीं था जीआईसी हाउसिंग फाइनेंस में। यहां पर breakout हुआ, सस्टेन हुआ, मतलब लोग अभी भी इंटरेस्टेड है इस प्राइस पर बाय करने के लिए। चलो अब यहां पर बात की जाए Flag Breakout की, तो मेजर कर लेते हैं। करंट मार्केट प्राइस चल रहा है कुछ 2600 के आसपास। फ्लैग की जो मुझे लेंथ यहां पर दिख रही है वो कुछ राउंड ऑफ टू 1700 टू 2500, 800 पॉइंट के आसपास की यहां पर लेंथ है, 800 पॉइंट के आसपास। तो मेरा नेक्स्ट target अगर मैं फ्लैग और पोल से ही रखता हूं तो यहां पर पहला target हुआ कुछ मेरा 3400 के आसपास, दूसरा target हुआ मेरा कुछ 4200 के आसपास। ठीक है, अगर मैं एक Stop Loss रखना चाहूं तो आप Stop Loss दो तरीके से रख सकते हैं। मैं जो पसंद करता हूं वो, क्योंकि हमने आज यहां पे ट्रेंड लाइन देखी तो यहां पर भी मैं ट्रेंड लाइन ही कंटिन्यू करूंगा। ट्रेंड लाइन अगर यहां पर एक ड्रॉ की जाए कनेक्टिंग द डॉट्स, तो ये ट्रेंड लाइन के नीचे मेरा कुछ Stop Loss होगा। यहां पर 1 2 3 4, 4 पॉइंट्स मैंने यहां पर कनेक्टेड करे जो कि काफी ट्रेंडिंग स्टॉक में दिख रहा है। अब क्वेश्चन आता है कि volumes क्यों मैंने आज इसमें बताया। यहां पर एक चीज मुझे देखने को क्या मिली, देखो प्रमोटर की होल्डिंग्स कितनी है, 75, 75, 75, यानी बचा 25%। 25% में से भी 4% एफआईआई लेकर बैठा हुआ है, 21%, 2% डीआईए लेकर बैठे हुए हैं, 19%। अब 19 में ये जो है पब्लिक के पास है, राउंड ऑफ टू 18 19। उसमें से भी सबसे बेस्ट पार्ट क्या लगा, यहां पर अगर मैं फ्री फ्लोट देखूं, फ्री फ्लोट एज इन जो नॉर्मली ट्रेड होते हैं, देखो इसमें भी Q F I, L I C I, bodies corporate, investment fund etcetera लेकर बैठे हुए हैं। तो मार्केट में जो शेयर्स हैं अवेलेबल वो बहुत ही कम है। मार्केट में शेयर जो है वो बहुत ही कम है, इस वजह से प्राइस अपसाइड जा रहा है। प्लस पावर कंपनीज भी देखी, सेक्टर भी हम लोगों ने यहाँ पर देखा, जैसे टाटा पावर का एग्जांपल दिया मैंने, फिर उस दिन हम लोगों ने भेल भी देखा, बीईएल के ऑलरेडी एनालिसिस में डाल चुका था कि किस तरीके से बीईएल ने अच्छे रिटर्न्स दिए, फिर भेल ने भी स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट मूवमेंट दिया था वेडनेसडे को। यहाँ पर ये थे क्विक एनालिसिस। आज हम लोग रिवाइज कर लेते हैं क्या क्या देखा। volumes का रोल देखा मैंने यहाँ पर कि volumes में किस तरीके से मूवमेंट आता है, फिर वही प्राइस आगे के लिए नेक्स्ट बेंचमार्क, नेक्स्ट सपोर्ट बन जाता है। Flag Breakout आ रहा है यहाँ पर, ट्रेंड लाइन कनेक्टेड है, स्टॉक में फ्री फ्लोट में काफी कम स्टॉक, काफी कम शेयर्स अवेलेबल है। Flag breakout, sustainable movement, stop loss, target, current market price, मैंने आप लोगों को लेवल्स दिए। Simple, crisp and clear analysis थे। video पसंद आया हो तो share with your friends, like and subscribe. Thank you for watching the video. Lots of love.